Hello guys, this is Shubham, so guys, आज की इस वीडियो में आपको 5 Best Android Game Hacking Apps के बारे मताने वाला हूँ, जिनका यूज करके आप almost सभी Android Game को hack कर लेंगे, पर आपको एक बात clear करता हूँ, इस की इन एप को यूज करके के कि आप कोई भी All-In Game जैसे Clash of Plans, इन गेम को hack नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये गेम जो होते हैं जो कभी hack नहीं होते हैं, एक बाद और बताती हैं कि इन अप्स को यूज़ करने के लिए आपका फोन जो है रूटेट होना चाहिए अगर आपको पता नहीं आपका फोन रूट है या नहीं तो आप Google में सर्च कर सकते हैं अपना फोन को जो है रूट कर सकते हैं और इस वीडियो करते हैं और इस वीडियो का यूज़ करके आप कोई भी इलिगल वर्क करते हैं तो उसका रिस्पॉंसिबल मैं नहीं रहूंगा So the first app is Cheat Engine जिसका आप यूज़ करके कोई भी Android गेम का वैल्यूज को चैन्स कर सकते हैं उसका वेपन, कॉइन, सारे चीछ को मोडिफाई कर सकते हैं उस गेम को completely अपने कंट्रोल पर करके खेल सकते हैं उसके लगर आपको क्लिक करनें ऐङ, ईक एंडरैट का अइकन को पर क्लिक करना एक जैसे अब Android को अपने कलिक करेंगे तो कई जहाए जहां पर देख सकते है अप लिग करना है आप पर प्रोसेच लिस्ट, तो आप जया चाहते हैं जो आप जो भी एक को कहना हैं अप यूछ एप पे टैप कीजिए गईस उसके बहुत आप से यहाँ पर लिख लिखा है वेलियू करके जो है आपको लोग पे इंटर करें जितना को आपके मैं 3000 कोई ने तो Serg करें के सर्च किर जीए आप देख सकते हैं बगर में search result का option जैसे आप search result पर जाएंगे तो आप इतने search किये हैं वो values आ जाएगा उसके वज़ आपको उसको change करना है फिर यहां से उस value को edit करके अपना game का value को change करके अपना game को hack कर लेना है अगर आपको कुछी समझ नहीं आया है तो नीचे comment कर दीजि कि almost सारे offline games में in-app purchase कर सकते हैं in-app purchase का मतलब यह है कि आप उन games के shop में जाके कुछ भी चीच प्लेश्टोर में खरी सकते हैं जो प्लेश्टोर में आपको credit डेबिट करना है वो नहीं मंगेगा freedom के अलग से guard rather जिससे आप purchase करके purchase successful कर सकते हैं और आपको उले उसके लिए कोई रहेगा आप उस game पर tap कीजिए जैसे उस game पर tap करेंगे तो आपको game जो open हो जाएगा open ओने पर थोड़ा play कर लिजी उसके shop में चले यह shop में चले जाने बस आपको जो भी purchase करना है आप purchase कर लिजिए purchase कर लिजिए purchase कर लिए का और नेट आन होना चीज़ तभी आप purchase कर पाए करेंगे तो वहाँ पर दिखते हैं automatic वहाँ पर लिखा कर आगया kree hack enabled उसके क्या करना है इसको back करके बंद नहीं करना है आपको क्या करने होम बटन दबाएना है जैसे आप home बटन दबाएंगे आप अपने home screen पी चले जाएंगे उसको जो भी game आपको hack करना है उस game को open कर द online games पी यह जो है खाम करता है now the next app is game killer guys game killer मेरा सबसे favorite app है इस app को मैं लगभख 5 साल सी उस कर रहा हूँ game killer का use करके आप guys कोई भी android game पे लगभख वो सारे काम कर सकते है जो आप करना चाहिए जैसे कि उसका coins वागए रचेंज कर सकते है उसका weapon को infinite कर सकते है उसका health बढ़ा सक और आप settings पर जाएंगे तो यहां से अब दे सकते हैं जो भी RAMS वग रहे हैं आप अपना phone अपका थोड़ा slow है तो आप चैन्स कर सकते हैं और काफी सारे features इस app में दिया है guys अगर आपको इस app का detailed video चाहिए तो आप नीचे comment कर दिजिए मैं post करूंग आपके इस app का detailed video बनान अगर आपका phone non-rotated तो आप इसको जरूर इसकर दिजिए आपको क्या करने पड़ेंगे उपर देंगे आपको लिखा है Leo card disabled आपको Leo card disabled पे क्लिक करेंगे तो आपको Neo card enabled हो जाएगा enable connect बाइस इसको भी आपको back नहीं करना है आपको home button पर क्लिक करना है जिससे आप home button पर क्लिक करेंगे तो आपका जो home screen पर आजाएगे उसका जो भी आप offline game hack करना चाहें यह थे top 5 best android game hacking apps जो मैंने आपके लिए personally choose किये हैं यह video आपको पसंद आया आपको प्लीज इस video को एक like कर दिजिए और video को share भी कर दिजिए अपने friends लोगों के साथ और अभी तक आपने इस channel subscribe नहीं किया है तो आप ऐसे new और interesting videos को miss करेंगे जो मैं daily upload करता हूँ और guys in apps में आपको कोई भी problem है या in apps का आपको detail video चाहिए तो आप नीचे comment कर दिजिए मैं आपके जरूर कोसित करूंगा और videos को बनाने का I will see you in the next video